हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? एक अगला दूसरा क्वेश्चन लेकर के आ गया हूं आप लोगों का डाउट का। तो डाउट क्लियरिंग सीरीज में आप लोगों का स्वागत है। आज अपन करेंगे ये वाला question, natural number, number of natural numbers under 100, मतलब 100 से नीचे के ऐसे कितने सारे नंबर हैं जो 3 और 5 दोनों से divisible हो। Are you getting my point? 3 से भी divisible हो और 5 से भी। तो इसको करने का तरीका क्या होता है मैं आपको ये बताऊंगा और ये क्वेश्चन मैं सॉल्व करूंगा। हिंदी में ये क्वेश्चन है, प्रथम 100 प्राकृतिक संख्याओं में 3 और 5 दोनों से भाग हो जाने वाली संख्याओं की संख्या क्या है। ठीक है, कितनी ऐसी संख्याएं हैं 100 प्राकृतिक मतलब natural number, 100 natural number जो 3 और 5 दोनों से भाग हो जाए, डिवीजन हो जाए, डिवाइड हो जाए। बात समझ में आई? तो ये क्वेश्चन को आगे सॉल्व करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो सीरीज है, ये डाउट क्लियरिंग सीरीज, इसमें आप भी अपने डाउट्स भेज सकते हैं, जिसके लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई WhatsApp ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और फिर वहां पर अपने क्वेश्चंस को पोस्ट कर सकते हैं। जो अच्छे टफ क्वेश्चंस होंगे या जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, मैं उनका वीडियो सॉल्यूशन बना करके यहाँ पर लेके आऊंगा। दूसरी बात कि ये जो प्लेलिस्ट, ये जो बनी है आपकी, ये जो सीरीज चल रही है, जो प्लेलिस्ट हो रही है, इसके सारे क्वेश्चंस को जरूर देखें एक बार एग्जाम से पहले, क्योंकि ये सारे अच्छे डाउट क्वेश्चंस हैं। यस, तो ये आपको कुछ ना कुछ सिखाएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, एग्जाम के लिए बहुत कम आएंगे। चलो जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो देखो, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन हो ना कि इस नंबर से भी divisible हो, इस नंबर से भी, ठीक है, तो ऐसा सबसे छोटा नंबर कौन है जो दोनों नंबर से divisible हो? एलसीएम। अरे यही तो होता था, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। एलसीएम एक ऐसा नंबर हुआ करता था भाई साहब जो गिवन जितने भी नंबर्स हैं उन सबसे divisible होता था। तो सबसे पहले एलसीएम निकालो, 3 और 5 का एलसीएम 15 आएगा क्योंकि दोनों क्या है, प्राइम नंबर है ना, दोनों प्राइम नंबर है तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दो, तो एलसीएम क्या हो जाएगा, 3 इंटू फाइव पंद्रह। मतलब सबसे छोटा natural number जो 3 से भी divisible हो और 5 से भी divisible हो कौन है, 15। अब मगर 15 के मल्टीपल में मैं कुछ भी लिखूं, 15 का डबल 30, तो वो 3 से भी divisible होगा, 5 से भी, तो मतलब अब 15 जो एलसीएम के मल्टीपल्स हैं वो उन दोनों नंबर से divisible होगा। तो जब भी इस टाइप का सवाल आए अपन को क्या करना है, सबसे पहले अपन को निकालना है एलसीएम, जो दो नंबर है उनका एलसीएम। अब देखना है कि 15 का मल्टीपल कितने बार आता है 100 तक, तो कुछ नहीं करना है, 100 को डिवाइड कर देना है 15 से। बात समझ में आई? 15 से डिवाइड कर देना है, कितने के आसपास आएगा आप देखो, अगर मैं बोलूं 15 into eight, five eight forty zero carry four, five sorry eight one eight nine ten eleven twelve, एक सौ बीस ज्यादा हो गया, नहीं भैया 7 करके देखते हैं, सेवन फाइव थर्टी फाइव का फाइव कैरी थ्री, ठीक है, सेवन फाइव थर्टी फाइव का five carry three, seven seven eight nine ten, एक सौ पांच ज्यादा हो गया, मतलब क्या आएगा 6, है ना, six times five six thirty zero, five six thirty zero carry three, six one six seven eight nine, ninety, दस रिमाइंडर। अब जो रिमाइंडर बना उससे कोई मतलब नहीं, मतलब 6 ऐसे नंबर हैं, मतलब अगर अपन 100 को ऐसे 15 15 में डिवाइड करेंगे तो 6 पूरे आएंगे, मतलब 6 मल्टीपल आएंगे, 15 सिक्स नाइनटी, नाइनटी तक आपके टोटल 6 ऐसे मल्टीपल आ रहे हैं जो 15 के टेबल में आ रहे हैं और जो 100 से कम है। बात समझ में आई? तो जो भी ऊपर कोएफिशिएंट होगा वो आपका आंसर।
तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए क्या करना है भैया, मान लो अगर मैं बोलूं 500 से नीचे के नंबर्स, एक और सवाल सुनो, 500 से नीचे के नंबर जो 3 से divisible हो, जो 3 से divisible हो, मतलब 3 के टेबल में आने वाले सारे के सारे नंबर बताने हैं 500 से छोटे, तो कुछ नहीं करना है, 500 को डिवाइड कर देना है आपको 3 से, ठीक है। क्या निकालना है, 500 से छोटे वो सारे natural number जो 3 से divisible हो, तो 500 को डिवाइड कर देना है आपको 3 से, तो 3 वन जा 3, 4 5 2 0, 3 6 जा 18, 19 22 0, 3 6 जा 18, तो मतलब 166 ऐसे नंबर्स आएंगे 500 से छोटे जो 3 से divisible होंगे, ठीक है क्या। तो जब भी आपको बोले कि बताओ कितने सारे natural numbers हैं किसी एक पर्टिकुलर नंबर से छोटे जो किसी एक नंबर से divisible हो, तो बस डिवाइड कर दो, जो क्वोशेंट आएगा वही आपका आंसर होगा। क्लियर है ये शॉर्ट ट्रिक? चलो अगर चमक गया तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना कि चमक गया सर, कोई डाउट है तो मेरे को बताना, कोई प्रॉब्लम है तो मुझे बताना, ठीक है। तो अपन मिलेंगे फिर अगली क्लास में। उससे पहले मैं आपको एक और बात बता दूं कि AISSE class 6 के लिए पूरा प्रॉपर Video Lectures हमने तैयार किया है, मैंने और shresth sir ने मिल करके, जिसके सारे के सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे ऐप में। तो आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं अभी तुरंत, आपको जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है उससे आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप डाउनलोड करने के बाद उसमें आप स्टोर सेक्शन में जा सकते हैं। स्टोर सेक्शन में AISSE का कोर्स मिलेगा जिसमें बहुत सारे free videos, you know, study material, class note सब कुछ है। आप उनको चेकआउट करो। अगर आपको लगता है कि ये आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ वैल्यू ऐड कर रहा है तो आप इस कोर्स में रजिस्टर कर सकते हैं इस लिंक पर क्लिक करके, ठीक है। फिर मिलूंगा आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।